प्रथम विश्व युद्ध में केंद्रीय शक्तियों ऑस्ट्रिया हंगरी, Germany, बुल्गारिया और ओटोमन साम्राज्य सहित की हार के साथ और रूस में 1917 में बोल्शेविक द्वारा सत्ता की जब्ती, सोवियत संघ का जन्म, ने यूरोपीय राजनीतिक मानचित्र को मौलिक रूप से बदल दिया था। इस बीच फ्रांस, बेल्जियम, इटली, ग्रीस और रोमानिया जैसे विश्व युद्ध के विजयी मित्र राष्ट्रों ने कई नए क्षेत्र प्राप्त कर लिए और ऑस्ट्रिया हंगरी और ओटोमन और रूसी साम्राज्यों के पतन से कई नए राष्ट्र राज्य बनकर बाहर आए। भविष्य के विश्व युद्ध को रोकने के लिए 1919 पेरिस शांति सम्मेलन के दौरान राष्ट्र संघ का निर्माण हुआ। संगठन का प्राथमिक लक्ष्य सामूहिक सुरक्षा के माध्यम से सशस्त्र संघर्ष को रोकने, सैन्य और नौसैनिक निरस्त्रीकरण और शांतिपूर्ण वार्ता और मध्यस्थता के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय विवादों को निपटना था। पहले विश्व युद्ध के बाद एक शांतिवादी भावना के बावजूद कई यूरोपीय देशों में जातीयता और क्रांतिवादी राष्ट्रवाद पैदा हुआ। इन भावनाओं को विशेष रूप से Germany में ज्यादा प्रभाव पड़ा क्योंकि वर्साय की संधि के कारण इसे कई महत्वपूर्ण क्षेत्र और औपनिवेशिक होना और वित्तीय नुकसान झेलना पड़ा था। संधि के तहत Germany को अपने घरेलू क्षेत्र का तेरह प्रतिशत सहित कब्जे की हुई बहुत सारी जमीन छोड़नी पड़ी। वहीं उसे किसी दूसरे देश पर आक्रमण नहीं करने की शर्त मानी पड़ी, अपनी सेना को सीमित करना पड़ा और उसको पहले विश्व युद्ध में हुए नुकसान की भरपाई के रूप में दूसरे देशों को भुगतान करना पड़ा। 1918 से 1919 की जर्मन क्रांति में जर्मन साम्राज्य का पतन हो गया और एक लोकतांत्रिक सरकार, जिसे बाद में वाइमर गणराज्य नाम दिया गया, बनाया गया। इस बीच की अवधि में नए गणराज्य के समर्थकों और दक्षिण और वामपंथियों के बीच संघर्ष होता रहा। इटली को समझौते के तहत युद्ध के बाद कुछ क्षेत्रीय लाभ प्राप्त हुआ, लेकिन इतालवी राष्ट्रवादियों को लगता था कि ब्रिटेन और फ्रांस ने शांति समझौते में किए गए वादों को पूरा नहीं किया, जिसके कारण उनमें रोष था। 1922 से 1925 तक बेनिटो मुसोलिनी की अगुवाई वाली फासिस्ट आंदोलन ने इस बात का फायदा उठाया और एक राष्ट्रवादी भावना के साथ इटली की सत्ता में कब्जा जमा लिया। इसके बाद वहां अधिनायकवादी और वर्ग सहयोगात्मक कार्यावली अपनाई गई, जिससे वहां की प्रतिनिधि लोकतंत्र खत्म हो गई। इसके साथ ही समाजवादियों, वामपंथियों और उदारवादी ताकतों के दमन और इटली को एक विश्व शक्ति बनाने के उद्देश्य से एक आक्रामक विस्तारवादी विदेशी नीति का पालन के साथ एक नए रोमन साम्राज्य के निर्माण का वादा किया गया। एडोल्फ हिटलर 1923 में जर्मन सरकार को उखाड़ने के असफल प्रयास के बाद अंततः 1933 में Germany का कुलाधिपति बन गया। उसने लोकतंत्र को खत्म कर और वहां एक कट्टरपंथी नस्लीय प्रेरित आंदोलन का समर्थन किया और तुरंत ही उसने Germany को वापस एक शक्तिशाली सैन्य ताकत के रूप में प्रदर्शित करना शुरू कर दिया। यह वे समय था जब राजनीतिक वैज्ञानिकों ने यह अनुमान लगाया कि एक दूसरा महान युद्ध हो सकता है।
इस बीच फ्रांस अपने गठबंधन को सुरक्षित करने के लिए इथियोपिया में इटली के औपनिवेशिक कब्जे पर कोई प्रतिक्रिया नहीं की। Germany ने इस आक्रमण को वैध माना, जिसके कारण इटली ने Germany को ऑस्ट्रिया पर कब्जा करने के मंशा को हरी झंडी दे दी। उसी साल स्पेन में गृह युद्ध चालू हुआ तो Germany और इटली ने वहां की राष्ट्रवादी ताकत का समर्थन किया जो सोवियत संघ की सहायता वाली स्पेनिश गणराज्य के खिलाफ थी। नए हथियारों के परीक्षण के बीच में राष्ट्रवादी ताकतों ने उन्नीस सौ उनतालीस में युद्ध जीत लिया। स्थिति 1935 की शुरुआत में बढ़ गई जब सार बेसिन के क्षेत्र को Germany ने कानूनी रूप से अपने में पुनः मिला लिया। इसके साथ ही हिटलर ने वर्साइल की संधि को अस्वीकार कर अपने पुनः हथियार बंद होने के कार्यक्रम को चालू कर दिया और देश में अनिवार्य सैनिक सेवा आरंभ कर दी। Germany को सीमित करने के लिए यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस और इटली ने अप्रैल 1935 में स्ट्रेसा फ्रंट का गठन किया। हालांकि उसी साल जून में यूनाइटेड किंगडम ने Germany के साथ एक स्वतंत्र नौसैनिक समझौता किया, जिसमें उस पर लगाए पूर्व प्रतिबंधों को खत्म कर दिया। पूर्वी यूरोप के विशाल क्षेत्रों पर कब्जा करने के Germany के लक्ष्यों को भांप सोवियत संघ ने फ्रांस के साथ एक आपसी सहयोग संधि की। हालांकि प्रभावी होने से पहले फ्रांस सोवियत समझौते को राष्ट्र संघ की नौकरशाही से गुजरना आवश्यक था, जिससे इसकी उपयोगिता खत्म हो जाती। संयुक्त राज्य अमेरिका यूरोप और एशिया में हो रही घटनाओं से अपने दूर करने हेतु उसी साल अगस्त में एक तटस्थता अधिनियम पारित किया। 1936 में जब हिटलर ने राइनलैंड को दोबारा अपनी सेना का गढ़ बनाने की कोशिश की तो उस पर ज्यादा आपत्तियां नहीं उठाई गई। अक्टूबर 1936 में Germany और इटली ने रोम बर्लिन धुरी का गठन किया। एक महीने बाद Germany और जापान ने साम्यवाद विरोधी करार पर हस्ताक्षर किए, जो चीन और सोवियत संघ के खिलाफ मिलकर काम करने के लिए था, जिसमें इटली अगले वर्ष में शामिल हो गया।